हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 8 सितंबर 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अफगानिस्तान में तालिबान ने अपनी इंटरिम गवर्नमेंट को डिक्लेयर कर दिया है कि अंतरिम सरकार ये बनेगी और उसको लीड करेंगे मुल्ला अखुंद और सिराजुद्दीन हक्कानी को जो इंटीरियर मिनिस्टर बनाया गया है। मुल्ला अखुंद के बारे में विशेष बात क्या है कि यूनाइटेड नेशन इनको ब्लैक लिस्ट कर रखा है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये इनकी एक विशेष बात है। फाइनली तालिबान ने एक interim, interim in the sense की टेम्परेरी फॉर्म करी है गवर्नमेंट की। आने वाले टाइम में हो सकता है कुछ चेंजेस हो और सरकार फिर से उसमें रीस्ट्रक्चर किया जाए। कुछ मिनिस्टर्स को है अपॉइंट किया गया जो मेन मेन लीडर इनके थे, राइट। इसके जस्ट राइट हैंड साइड एक न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी पिगासस स्पाईवेयर के बारे में। जिन्होंने पढ़ी होगी तो डेफिनेटली पिगासस स्पाईवेयर के बारे में पता होगा, नहीं पढ़ी होगी तो उनके बारे में बता दो। पिगासस स्पाईवेयर बेसिकली एक, आ, एक एलिगेशन लगा था जासूसी का इनके ऊपर कि इनकी वजह से जुलाई 2021 के अंदर बहुत सारे पॉलिटिशियन, जर्नलिस्ट और एक्टिविस्ट के अकाउंट्स को ट्रेस करने की कोशिश करी गई है, या एक तरीके से बिना परमिशन के एंट्री करने के उनके अकाउंट को एनालिसिस करने की कोशिश की गई और बोल सकते हैं स्पाई करना, जासूसी के एक एलिगेशन इनके ऊपर लगे थे पिगासस के ऊपर। पिगासस बेसिकली इसराइल की एक कंपनी है एनएसओ, उसके द्वारा। इसके अलावा न केवल इंडिया में बल्कि लगभग 10 कंट्री में इनके ऊपर एलिगेशन लगे थे। भारत के अंदर जब मानसून सेशन चल रहा था तो इसी पिगासस स्पाईवेयर की वजह से पूरा का पूरा मानसून सेशन जो है वो डिस्टर्ब हो गया था। उस कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट में वेरियस पिटीशन फाइल करी गई थी कि इसको लेकर एक प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए। तो उसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा था और उसको लेकर एफिडेविट में जो डिले था उसके लेकर थोड़ा सा एडजर्नमेंट किया गया, यानी जो हियरिंग थी उसको लेकर थोड़ा सा डिले किया गया क्योंकि सरकार ने अभी तक एफिडेविट फाइल नहीं इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में किया था। तो यही एक इन्फॉर्मेशन है पिगासस स्पाईवेयर के बारे में, एक बार आप भी पढ़ सकते हैं रिपीट मोड पे। इसके बाद थर्ड इन्फॉर्मेशन आपने ज़रूर पढ़ा होगा, एक रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का इशू था, न केवल कायरन एनर्जी के साथ बल्कि वोडाफोन के साथ भी, बहुत सारी कंपनीज हैं। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर जो टाइटल दिया गया है कायरन एनर्जी लिमिटेड, जो कि यूके बेस्ड एक कंपनी है, ये इनका एक डिस्प्यूट था भारत के साथ रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स के मामले में, जिसमें भारत को 1.06 बिलियन डॉलर पे करने थे रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेस के कॉन्टेक्स्ट में। अब रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स बेसिकली होता क्या है? रेट्रोस्पेक्टिव इस वर्ड्स को अगर आप ब्रेक करेंगे तो इसका सिंपल सा एक मतलब है बैक डेट से कोई टैक्स को इम्पोज करना। बैक डेट से मतलब क्या होता है, जैसे कि एक कानून बनता है 1 सितंबर 2021 को, लेकिन हम इसको लागू कर रहे हैं 2017-18 से, यानी 2-3 साल पहले से कोई टैक्स हमने इम्पोज कर दिया। जब कानून आज बना उसको लागू करेंगे, अ, 3 साल से, यानी टैक्स जो है 3 साल का भी कलेक्ट किया, तो वो चीज़ें जो है उसके अगेंस्ट इन्होंने केस किया सुप्रीम कोर्ट में, इंटरनेशनल कोर्ट्स के अंदर, और ये केस जो है जीते। और इसके, अ, इसका एक अब इनिशिएट क्या होगा कि इनको भारत सरकार को पे करना पड़ेगा इतना अमाउंट। रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का जो केस है ये बहुत पुराना, ऐसा नहीं कि अभी 2014 के बाद आया, बहुत पुराना ये केस था। लेकिन अभी 2021 के अंदर एक इनिशिएट हुआ था रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के मामले में। सरकार ने, अ, ये प्रोविज़न जो बैक डेट से टैक्स लागू होते थे उसको हटाने के लिए एक बिल जो है वो प्रेजेंट किया था पार्लियामेंट के अंदर। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इन्होंने ये बोला कि उम्मीद कर रहे हैं कि जल्दी भारत सरकार के साथ जो डिस्प्यूट है इसको लेकर, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेस को लेकर, अ, रिफंड को लेकर, डॉक्यूमेंटेशन को लेकर या पेमेंट को लेकर, ये सारे जल्दी रिजॉल्व हो जाएंगे। इस तरह की स्टेटमेंट दी गई कायरन एनर्जी, अ, लिमिटेड के द्वारा। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट को हम डिस्कस करेंगे। एडिटोरियल पार्ट में तीन ऐसे एडिटोरियल जो कि इम्पोर्टेंट है, नए हैं और, अ, कह सकते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी बिल्कुल रिलेवेंट आर्टिकल होंगे। सबसे पहले लेफ्ट हैंड आर्टि-, लेफ्ट हैंड साइड एक आर्टिकल है निपा को लेकर, यानी निपा वायरस जो अभी न्यूज़ में है कंटिन्यू, अ, केरला के कॉन्टेक्स्ट में या पूरी, पूरी दुनिया में इस तरह के वायरस न्यूज़ में आते हैं जब एक न्यू वायरस आपको आपके सामने होता है। हालांकि निपा बिल्कुल नया नहीं, क्योंकि 1999 में इसका ओरिजिन हुआ था। आ, कुछ केसेस देखने को मिले थे मलेशिया में, उसके बाद भारत में भी 2018-19 में देखने को मिले थे। लेकिन अब निपा वायरस के थ्रू क्या चीज़ें हम सीख सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करता है। इसके जस्ट नीचे है मेकिंग देम पे, यानी जो बिग जायंट कंपनी जैसे एप्पल है, गूगल, इस तरह की कंपनीज को लेकर एक आर्टिकल है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की रिक्वायरमेंट क्यों है और कैसे हम लोग इकोनॉमिक रिफॉर्म कर सकते हैं, इसके बारे में एक आर्टिकल लिखा गया है। ये सीनियर IAS ऑफिसर है तो इनके आर्टिकल को भी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करेंगे निपा एमिडिस, एमिड, ए पेंडेमिक। यहाँ पर टाइटल दिया गया निपा एमिड्स्ट ए पेंडेमिक करके जो टाइटल दिया गया, ये बेसिकली आर्टिकल डिस्कस करता है निपा वायरस को लेकर और उससे रिलेटेड जितने भी वायरस या जितने भी डिजीज़, अ, इस टाइम पे जो न्यूज़ में रहे उस कॉन्टेक्स्ट में और कैसे डील कर सकते हैं, और कोविड नाइन्टीन से या कोरोना वायरस से हमने क्या चीज़ें सीखा है उन सब चीज़ों को लेकर कैसे वैक्सीन को डेवलप कर सकते हैं और इ-, जितने भी ट्रॉपिकल इन्फेक्शंस हैं उनको लेकर कैसे हम काउंटर कर सकते हैं, उन सब चीज़ों को लेकर ये डिस्कस करता है। सबसे पहले बात करते हैं इंडिया जो है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है कोविड नाइन्टीन के कॉन्टेक्स्ट में, खासकर वैक्सीनेशन के मामले में। हालांकि अभी भी बहुत ज़्यादा पेस करने की ज़रूरत है क्योंकि हमें बड़े नंबर पर वैक्सीनेट करना है और हमारी पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में अभी टारगेट को अचीव करना कि इकतीस दिसंबर 2021 तक हम 18 प्लस पॉपुलेशन को डबल डोज कर पाएंगे, डबल डोज से वैक्सीनेट कर पाएंगे, ये टारगेट को अचीव करना। उन सब के बीच में केरला में की एक डिस्ट्रिक्ट है कोझिकोड, वहाँ पर कुछ कंफर्म होते हैं केसेस निपा वायरस के और इवन एक बारह साल के बच्चे की वहाँ पर डेथ भी होती है। लेकिन ये पहली बार नहीं है, 2001 में वेस्ट बंगाल और केरला में देखने को मिला, 2018 में कोझिकोड में फिर से देखने को मिला था जिसमें 17 लोगों की डेथ हो गई थी और 18 कंफर्म केस हुए थे। इसका मतलब ये है कि इसमें इन्फेक्शन एसोसिएटेड फैटिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। अब ऐसा नहीं कि ये वायरस केवल निपा वायरस के बारे में बात है, इस आपने पिछले कई सालों में कई तरह के वायरसेस देखने को मिलेंगे या अलग-अलग तरह के डिजीज, चाहे वो बैक्टीरिया से हो, वायरस से हो या दूसरे वजह से हो, जैसे डेंगू है, H one N one, chikungunya, malaria, इस तरह के, या इवन कोविड नाइन्टीन, निपा, इन सब चीज़ों के बारे में। इनके अलावा निपा के बारे में पहली बार आप देखेंगे कोझिकोड और मालपुरम जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर contact tracing, R T P C R, antigen test, P P kit, इस तरह के वर्ड निपा वायरस के बारे में भी सुनने को मिल रहे हैं, क्योंकि इसकी हाई फर्टिलिटी रेट है। अभी कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई वैक्सीन नहीं है निपा वायरस को लेकर। हालांकि ये कंसिडरेशन किया जा रहा है, रिसर्च किया जा रहा है कि निपा वायरस के कॉन्टेक्स्ट में अगर जो कोविड नाइन्टीन वाली वैक्सीन है उसको ट्विक किया जाए, थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट किया जाए, तो वो उसके लिए एक तरीके से बेनिफिशियल हो सकती है। तो इसके अलावा अगर आप प्रोटोकॉल्स के बारे में बात करेंगे, चाहे नेशनल लेवल पर हो, जिसमें ये पेंडेमिक जो है वो इन्फेक्शन को कंट्रोल करना, ट्रीटमेंट करना, वैक्सीनेशन, इस तरह के चीज़ें हमें कोविड नाइन्टीन सिखा रही है। इसके अलावा अलग-अलग ज्योग्राफिकल रीजन में अलग-अलग तरीके से वायरस हो या कोई भी डिजीज़ हो रिएक्ट करता है, भारत के अंदर भी आपको अलग-अलग देखने को मिलेगा। 2018 में जब निपा वायरस आया था और अब में थोड़ा डिफरेंस ये है कि क्योंकि भारत ने दो साल लगभग हो चुके हैं, 2020 और 21, इनमें कोविड नाइन्टीन को कैसे डील करना है, कैसे एक कई सारी चीज़ें सीखी है। तो निपा वायरस के कॉन्टेक्स्ट में जो ट्रीटमेंट का अगर हम बात करें तो वैक्सीनेशन को लेकर तो काम किया ही जा सकता है। दूसरा, इसको फैलने से रोकना पड़ेगा, यही एक स्ट्रेटजी हो सकती है। और जिस हिसाब से कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन ने पूरी दुनिया में तबाही मचाई थी, उस तरह का इम्पैक्ट ना हो, क्योंकि इसके लिए इसको लेकर वैक्सीन नहीं, लेकिन कोविड नाइन्टीन एक ग्लोबल एक तरीके से इश्यूज है और ग्लोबल एक हेल्थ कंसर्न है। निपा वायरस हो सकता है कि पर्टिकुलर कुछ रीजन के अंदर, कुछ एरियाज़ के अंदर या कुछ कंट्रीज़ के अंदर हो सकता है, लेकिन इसको लेकर भी हमें एक एडिक्वेट स्टेप जो है लेने पड़ेंगे। W H O, government of India या हेल्थ मिनिस्ट्री या हेल्थ डिपार्टमेंट जो भी स्टेट के डिस्ट्रिक्ट हेल्थ डिपार्टमेंट जो है उनके कोऑर्डिनेशन के साथ इसको काउंटर किया जा सकता है। और जो स्टडीज़ है, रिसर्च है कि कोविड नाइन्टीन की कुछ वैक्सीन इसमें हेल्प कर सकती है, वो भी यूज़ की जा सकती है उनको ट्विक करने के बाद। तो ये कुछ चीज़ें हैं। इसके अलावा आपने ध्यान दिया होगा क्योंकि डिजीज़ एक ऐसा टॉपिक है 2020-21 में जो लगातार न्यूज़ में है। इवन अभी 2021 में UPSC EPFO का एग्ज़ाम था 5 सितंबर को, उसमें एक वर्ड यूज़ किया गया था कि जो वैक्सीन वर्ड है ये लेटिन में इस वर्ड का मतलब क्या होता है, इसको लेकर क्वेश्चन था। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि वैक्सीन वर्ड जो यूज होता है लेटिन में इसका मतलब क्या है, ये आपको नीचे कमेंट करना है। सेकेंड आर्टिकल है मेकिंग देम पे करके एक आर्टिकल दिया गया। ये article basically big tech companies को लेकर है या उनकी मोनोपोली, या मोनोपोली का मतलब क्या होता है कि एक छत्र अधिकार होना, ये एक एकाधिकार हो जाना किसी चीज़ का कि वही सर्वाइव करेगी, बाकी छोटी छोटी कंपनियां जो है वो ख़त्म हो जाएगी। A law, uh, a law to regulate app store operation is key to check big tech's monopolizing nature, यानी इन कंपनीज का जो मोनोपोली करने का एक तरीका है नेचर को, उसको चेक करने के लिए कुछ कानूनों का होना बहुत ज़रूरी है। और रिसेंटली साउथ कोरिया की गवर्नमेंट ने एक लेजिस्लेशन, एक लॉ वहाँ पर फ्रेम किया जिसमें एंटी गूगल लॉ के तरह इसको कंसिडर किया जा रहा है, क्योंकि भारत में भी इस चीज़ को देखा जा रहा है कि इंडियन लॉ मेकर्स के लिए भी रिक्वायरमेंट है कि इस तरह के लॉ को फ्रेम किया जाए। और अगर आप देखेंगे लास्ट में लास्ट वीक जो साउथ कोरिया की पार्लियामेंट है इसने पास किया था टेली कम्युनिकेशन बिजनेस एक्ट, और ये प्रिवेंट करेगा बेसिकली ऐप स्टोर ऑपरेटर जैसे गूगल और एप्पल को कि जो ऐप डेवलपर्स उनको पे करे कि स्टोर सिस्टम से अगर कुछ यूज़ करना तो उसको कुछ पे करना है या कुछ चार्जेस उनको पे करने हैं, ये नहीं कर पाएंगे। और ये कई बार क्या होता है एग्जॉर्बिटेंटली यानी बहुत हैवी चार्जेस ये मांगते हैं उसके बदले में। और इस ऐसा लगता है कि गूगल, एप्पल या इस तरह की जो बड़ी कंपनियां हैं ये अपनी मोनोपोली हासिल करना चाहती है इस तरीके से। इस चीज़ को रोकने के लिए, उसको चेक करने के लिए साउथ कोरिया ने एक लॉ फ्रेम किया। इसके अलावा ये कानून जो है मदद करेगा कि अनफेयर यूज़ नहीं होना चाहिए मार्केट पोजीशन में। आप बड़ी कंपनी, इसका मतलब ये नहीं कि आप ही एक तरीके से यहाँ पर फंक्शन करेगी, वो चीज़ एक्सेप्ट नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे, अगर आप गवर्नमेंट, न केवल साउथ कोरिया की बात है, अगर आप ऑस्ट्रेलिया में भी देखेंगे वहाँ पर भी फोर्स किया गया, यह एक बिल लाया गया कि वहाँ पर कंपनीज़ को, जितनी बड़ी कंपनी है उनको पे करना पड़ेगा मीडिया कंपनीज़ को अगर वो उनके कंटेंट को डिस्प्ले कर रहे हैं तो। इसी तरीके से जितनी भी डिजिटल पेमेंट सर्विसेज जैसे एप्पल पे, गूगल पे या we chat पे, इनको पे करना पड़ेगा और रेगुलेटरी के अंदर इनको आना पड़ेगा। इसी तरीके से यूरोपियन यूनियन ने भी एक लॉ को ड्राफ्ट किया जिसके अंदर ये माना गया कि जितनी भी गेट कीपर्स की तरह कंपनियां डील करती है, इनको सबको फेयर चांस देना पड़ेगा और उनको क्या करना है क्या नहीं करना वो सारी चीज़ें बताई जाएगी। इनके अलावा यहाँ पर यह भी इंश्योर किया गया, यूरोपियन यूनियन ये चाहता है कि सभी कस्टमर को जितने भी चॉइसेस है, यानी चॉइसेस होनी चाहिए, ऐसा नहीं केवल गूगल और एप्पल ही होगा और कोई उनके पास ऑप्शन नहीं होगा, सभी ऑप्शन जो है वो होने चाहिए। इसके अलावा न केवल ये यूरोपियन यूनियन, ऑस्ट्रेलिया और साउथ कोरिया की बात है, बल्कि यूनाइटेड स्टेट के भी कई सारे सीनेटर जिनमें रिपब्लिकन है, डेमोक्रेट, दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ के हैं, वो ये चाहते हैं कि एक कंपटीशन को प्रमोट किया जाना चाहिए, गेट कीपर को रिड्यूस किए, गेट कीपर पावर को रिड्यूस किया जाना चाहिए इन द ऐप इकोनॉमी। इसके अलावा चॉइसेस को इंक्रीज़ किया जाए, क्वालिटी को इम्प्रूवमेंट किया जाए, कंज्यूमर की कॉस्ट को रिड्यूस किया जाए, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए ओवरऑल अगर आप कंपटीशन को एक जिसको बोलते हैं ना फेयर कंपटीशन, उसको प्रमोट करने के लिए। और इसी तरीके से न केवल यूएसए बल्कि इंडिया के भी राजस्थान के अंदर ये देखा गया कि वहाँ पर एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें together we together we fight society करके टाइटल दिया गया है। ये बोलता है कि हम लोग कंपटीशन करेंगे या फेयर कंपटीशन होना चाहिए इस तरह के, और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के सामने इन्होंने एक इशू जो है वो रखा था। इसी तरीके से इनके अगेंस्ट जो है वो कई सारे गूगल के अगेंस्ट एलिगेशन लगते हैं और भारत में भी नए डिजिटल मीडिया एथिक्स कोड के अंदर ये मेंशन किया गया है कि आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ेगा। तो पूरी दुनिया के अंदर इस तरह की जो जितने भी TECHNICAL जाइंट्स हैं इनको कंट्रोल करने के लिए, इनकी मोनोपोली को कंट्रोल करने के लिए एक सिस्टम होना चाहिए। और डिजिटल कॉमर्स को प्रमोट करने के लिए ज़रूरी है कि डेमोक्रेटाइज किया जाए ई कॉमर्स को और अल्टरनेट प्रोवाइड करवाया जाए लोगों को, जैसे ई कॉमर्स साइट है या जितनी भी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन सिस्टम है। हालांकि इसमें यह भी इंश्योर किया जाए कि क्वालिटी से बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाए, बल्कि फेयर कंपटीशन हो, सबको कंपटीशन करने का मौका मिले। इसके लिए ज़रूरी है कि फेयर उनका शेयर होना चाहिए। वन साइडेड ये एक तरीके से आप कह सकते हैं कि वन साइडेड जिसमें मोनोपोली नहीं होनी चाहिए किसी भी कंपनी की, राइट। इसके बाद थर्ड एडिटोरियल जो है द इकोनॉमिक रिफॉर्म्स करके एक आर्टिकल दिया गया है, looking back to look ahead, यानी पीछे झांकना आगे बढ़ने के लिए। सेम एक तरीके से 1991 के रिफॉर्म्स के एनालिसिस के बेसिस पर कैसे और आगे इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं वो सारी चीज़ों का एनालिसिस किया गया 1991 से लेकर 2021 और 2021 से आगे क्या किया जा सकता है उनके बारे में ये डिस्कस किया गया। सबसे पहले बात की गई the fundamental need to be set right with a focus on human capital, technology readiness and productivity, यानी सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस टाइम पे क्या है, ह्यूमन कैपिटल पर फोकस करिए, टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी रेडीनेस पर काम करिए और प्रोडक्टिविटी पर भी काम करिए, इस बात का इंश्योर किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे पूरी दुनिया में नोवल कोविड नाइन्टीन हुआ और न केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया पर उसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी हुआ और ग्लोबली फोर्स किया ह्यूमैनिटी, इकोनॉमी को तो नुकसान हुआ ही, ह्यूमैनिटी को भी बड़े लेवल पर नुकसान हुआ। इन सब कॉन्टेक्स्ट में कैसे हम लोग अपने इकोनॉमी को, हेल्थ केयर सिस्टम को, रिसर्च को, डेवलपमेंट को आगे बढ़ा सकते हैं और कैसे इंडिया के वेरियस एफर्ट जो है इकोनॉमिक ग्रोथ को एनहेंस कर सकते हैं, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करता है। अब बात करते हैं critical reading of reforms basically क्या है। अगर आप 1991 से लेकर 2021 तक लगभग 30 साल की इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का एनालिसिस करेंगे तो भारत ने कई सेक्टर में अलग-अलग तरीके से रिफॉर्म किया, चाहे वो ट्रेड हो, यानी एलपीजी का जो कंसेप्ट आया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, उस कॉन्टेक्स्ट के बाद भारत की इकोनॉमी में, चाहे वो जीडीपी के पर्सपेक्टिव में हो या ग्लोबल एक्सपोर्ट के पर्सपेक्टिव में हो या सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ के पर्सपेक्टिव में हो, हमने लगभग हर सेक्टर में कुछ ना कुछ पॉजिटिव ग्रोथ रेट जो है वो हासिल करी। अगर आप इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बारे में बात करें, अभी भी बहुत सारे ऐसे सेक्टर जिन पर ध्यान दिया जाना बाकी है, जिस या जिनको अभी तक अच्छे से ध्यान नहीं दिया गया, जैसे ह्यूमन कैपिटल है, टेक्नोलॉजी रेडीनेस है, लेबर प्रोडक्टिविटी है, डिस्पोजेबल इनकम है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, process innovation in setting up business है, या इंस्टीट्यूशनली इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी है। देखिए, कई बार ये वर्ड यूज़ होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है कि एक लॉन्ग टर्म में कोई इन्वेस्टमेंट होता है, आ, किसी कंपनी को लेकर, कंट्री में, में हो सकता है, जैसे कंपनीज में भी होता है, और एक देश अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहा है, मान लेते हैं सड़क बनाने में होता है, हाईवे बनाने में, स्कूल बनाने में, इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने में, ये होगा कैपिटल एक्सपेंडिचर। में नहीं लॉन्ग टर्म में कोई उसकी विजिबिलिटी होगी तो वो आप उसको कह सकते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का मतलब होता है विद इन वन ईयर के अंदर जो एक तरीके से यूज किया जाता है। इसी तरीके से ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल, ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल के अंदर तो कई सारी चीज़ें आती है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है, लो स्किल मैन पावर, ये सारी कमियां देखने को मिलती है कि अभी भी भारत के अंदर ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल के अंदर हमारी रैंकिंग बहुत अच्छी नहीं है, चाहे एजुकेशन हो, स्किल हो या हेल्थ हो। और भारत की रैंकिंग जो है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। 103 ह्यूमन कैपिटल रिपोर्ट के अंदर थी 2017 में, श्रीलंका 17, चाइना 34, साउथ कोरिया 27 नंबर पर आपको देखने को मिलेगा। इसी तरीके से अगर हम बात करें वर्ल्ड बैंक के डेटाबेस के अकॉर्डिंग भारत की अगर पर कैपिटा जीडीपी की बात करें तो लो कैटेगरी के अंदर आते हैं, क्योंकि भारत में लगभग two two hundred two thousand one hundred zero four, ठीक है, इसके आसपास डॉलर में अगर आप देखेंगे पर कैपिटा जीडीपी में 2104 यूएस डॉलर में कंपेयर करोगे अगर आप इसमें तो वन ट्वेंटी फिफ्थ रैंक पे आएंगे पूरी दुनिया के अंदर। अगर ग्लोबल एवरेज देखेंगे तो ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस, eleven thousand four hundred twenty nine dollar के आसपास होगी।
तो ये भी कम आपको देखने को मिलेगा। इसी तरीके से चाहे वो ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स हो या आवरली वेजेस के बारे में बात करें, ये भी अगर आप US, Japan, South Korea, China, इन सबसे काफ़ी पीछे इंडिया नज़र आएगा इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में। इसी तरीके से रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर अगर आप एक्सपेंडिचर की बात करें तो केवल 0.8% है, जो कि बहुत कम है। साउथ कोरिया में 4.5%, चाइना में 2.1%, ताइवान में 3.3% जो है वो खर्च किया जाता है। सेम चीज़ें लेबर प्रोडक्टिविटी के मामले में, और उसमें भी हम बहुत पीछे नज़र आएंगे as compare to China, South Korea, Germany, इस तरह की कंट्रीज़ की, राइट। तो ये सारी एक मैसेज है कि इन सब चीज़ों में इम्प्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है और इसके लिए ज़रूरी क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा, इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी को बूस्टअप करना पड़ेगा, बिजनेस की इनएफिशिएंसी को रिड्यूस करके एफिशिएंसी के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करना पड़ेगा, बिजनेस सर्विसेज को जो वो और ज़्यादा बूस्टअप करना पड़ेगा। इनके अलावा आने वाले टाइम में ह्यूमन रिसर्च एक रिसोर्स ह्यूमन रिसोर्स एक कैपिटल के अलावा स्किल, रिसर्च, डेवलपमेंट, इन सब पर सब पर हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। और आने वाले टाइम में जब माना जा रहा है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 यानी 4 नंबर की जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होगी, तब बेसिकली इसमें खर्चा भी ज़्यादा होगा और नए तरीके से चीज़ों को डील करती है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, रोबोटिक्स है, थ्री डी प्रिंटिंग है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, ये सारी चीज़ें होंगी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी है कि हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को आने वाले टाइम में एटलीस्ट 2% तक इंक्रीज़ करना पड़ेगा, 0.8 से 2% तक उसको लेके जाना, ये सारी चीज़ें करनी पड़ेगी अगर हमें और ज़्यादा डेवलपमेंट करना है। इसी तरीके से जैसे 1993 में जो नोबेल लॉरेट्स थे डगलस ही, इन्होंने बोला था कि इकोनॉमी के लिए ज़रूरी क्या है कि कैपेसिटी को पब्लिक इंस्टीट्यूशन के अंदर एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना जिसके थ्रू इन्वेस्टमेंट को और ज़्यादा प्रमोट किया जा सके, ग्लोबल सप्लाई चेन को बूस्टअप किया जा सके और जितनी रिक्वायरमेंट है एक न्यू इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अकॉर्डिंग उसको जो है फिलअप किया जा सके। इसके लिए ज़रूरी है पॉलिसी मेकिंग से लेकर इन्वेस्टमेंट और इन्वेस्टमेंट से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर को विजिबल एक तरीके से करना। इसके बाद पेज नंबर 8 पर है, पेज नंबर 8 पे लास्ट में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। अभी डेटा प्रोटेक्शन बिल को लेकर जिस जो कमेटी है उसको लीड कर रही है मीनाक्षी लेखी, जो कि बीजेपी की एमपी है। अभी इसको लेकर फाइनलाइज नहीं हुआ रिपोर्ट अभी तक नहीं दी गई है इस कमेटी को लेकर, क्योंकि डेटा प्रोटेक्शन बिल बहुत इंपॉर्टेंट है। और डेटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में बता दूं थोड़ा सा आपको, इसमें काफ़ी समय हुआ, डिले हो चुका है, लेकिन अभी तक भी डेटा प्रोटेक्शन को एक तरीके से इसको लेकर जो है वो रिकमेंडेशन नहीं भेजी गई है सरकार को, और उसके बाद बिल जो है ये आने वाला आने वाले टाइम में प्रेजेंट किया जाएगा।
कई सारी इश्यूज है, जैसे क्या डेटा को सरकार या प्राइवेट कंपनी यूज़ कर सकती है, उसको रेगुलेशन कैसे करेंगे, कैसे कम उसमें रूल्स को बनाए जाएंगे, वो सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा आप देखेंगे, अगर आप प्राइवेसी को देखेंगे, भारत में एज ए फंडामेंटल राइट की तरह कंसिडरेशन किया गया है, उस कॉन्टेक्स्ट में डेटा प्रोटेक्शन का, इसके अलावा डीएनए टेक्नोलॉजी, इन सब बिल्स का एक दूसरे से रिलेशन है और उसी कॉन्टेक्स्ट में डेटा प्रोटेक्शन बिल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब ये बिल प्रेजेंट किया जाएगा इस कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद, तब इसके बारे में हम डिटेल से पर्टिकुलर अगर ज़रूरत पड़ी तो वीडियो बनाकर ही पढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट ये है डेटा प्रोटेक्शन बिल। इस कमेटी को फिलहाल लीड कर रही है मीनाक्षी लेखी। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे एक और इन्फॉर्मेशन है और ये इन्फॉर्मेशन बेसिकली क्या है, सीआईए चीफ और रशिया के टॉप ऑफिशियल जो दिल्ली के अंदर आएंगे, विजिट करेंगे और अफगानिस्तान क्राइसिस को लेकर डिस्कशन किया जाएगा। हाई लेवल का एक डेलीगेशन जो है वो भारत की राजधानी में आएगा, यानी दिल्ली के अंदर आएगा, मॉस्को और वॉशिंगटन से। अफगानिस्तान क्राइसिस जो है वो मेन इश्यू होगा जिसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। तो इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर भी डिस्कस किया गया कि एक अमेरिकन डेलीगेशन जो होगा इंटेलिजेंस एंड सिक्योरिटी ऑफिशियल का, जिसको लीड करेंगे chief of central intelligence agency, और ये भारत में आएंगे। इसके अलावा ये पाकिस्तान के अंदर भी जाएंगे, लेकिन भारत में ये स्पेशली मिलेंगे national security adviser Ajit Doval से। तो ये अपने आप में इम्पोर्टेंट है और इसमें कैसे अफगानिस्तान से एवैक्यूएशन एफर्ट्स को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं, कैसे और ज़्यादा एक सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं, तालिबान गवर्नमेंट फॉर्मेशन, उन सब चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया, किया जाएगा। इसी तरीके से रशिया के secretary of secretary of security council ये भी भारत में आएंगे। ये अपने आप में विशेष है क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री, इसके अलावा एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, इन सब से इनकी मुलाकात होने वाली है। तो रशिया और वाशिंगटन दोनों, सॉरी रशिया और यूएस के चीफ जो एक तरीके से ऑफिशियल है वो भारत के अंदर आएंगे, भारत के वरिष्ठ एक तरीके से लीडर से बातचीत करेंगे, डिस्कशन करेंगे। इनके अलावा यूएस और रशिया दोनों के बीच में रिलेशन बिल्कुल अच्छे नहीं है और रिसेंट में जब तालिब अफ़गानिस्तान में तालिबान का जब एग्ज़िट हुआ है, सॉरी अफ़गानिस्तान से यूएस का जब एग्जिट हुआ और तालिबान की सरकार बनी है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में दोनों के बीच में क्रिटिसिज्म ये होता है और रशिया एलिगेशन लगाता है कि आपने जल्दबाजी में यहाँ पर एक वल्नरेबल या फ्रेजाइल सी सिचुएशन जो क्रिएट कर दी है। इसी कॉन्टेक्स्ट में आने वाले समय में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग होने वाली है, क्वाड की मीटिंग भी होने वाली है और कल यानी 9 सितंबर को ब्रिक्स की समिट भी होने वाली है। तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट समिट्स आने वाले समय में होगी। ब्रिक्स अपने आप में इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्रिक्स को जो है चेयर करेगा इंडिया इस बार। इनके अलावा अगर आप देखेंगे इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में जैसे यूएस और यूएस और जो रशिया है उनके रिलेशन को लेकर अभी एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक रेजोल्यूशन भी लाया गया था इंडिया के द्वारा 2593। इसको रशिया और चाइना ने एक तरीके से अब्सटेन कर दिया था या वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं पार्टिसिपेट नहीं किया था। इन्होंने इसलिए किया क्योंकि रशिया चाहता था कि इस्लामिक स्टेट को भी इसके अंदर इंक्लूड किया जाए और चाइना ये चाहता था कि ईस्टर्न तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट को भी इसके अंदर इंक्लूड किया जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं। और यूएस ने अब तक लगभग 1,20,000 नागरिकों को अफ़गानिस्तान से निकाला है। भारत ने बहुत कम, लगभग 565 लोगों को निकाला। भारत पर एक एलिगेशन भी लगता है कि आपने अफ़गानिस्तान के नागरिकों को उतनी सपोर्ट नहीं करी जितनी आपसे रिक्वायरमेंट थी, जितनी आपसे उम्मीद थी। केवल 112 अफ़गानिस्तान नेशनल्स को वीज़ा दिया गया है और बाकी कई सारे वीज़ाज़ को कैंसिल कर दिया गया, कोई फ्रेश वीज़ा इशू नहीं किया गया। ये सारी चीज़ें हैं। और अफ़गानिस्तान के अंदर जो इस टाइम पे चल रहा है, तालिबान क्लेम करता है कि हमने सरकार बना ली है और इंटरिम गवर्नमेंट बना ली है। इसके अलावा पंजशीर पर कभी क्लेम करता है, उसके बाद पंजशीर के जो लीडर है वो ये बोलते हैं कि हमारे यहाँ पर तालिबान की प्रेजेंस नहीं है। तो इन सब चीज़ों के बीच में अफ़गानिस्तान एक ऐसी कंट्री जो हर Newspaper में, न केवल इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में इस टाइम पे छाई हुई है। इसके बाद पेज नंबर टेन पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर प्रधानमंत्री साहब ने एक तरीके से प्राइवेट सेक्टर को बोला है कि स्कूल गवर्नमेंट स्कूल्स को जो इम्प्रूव करने के लिए आपको हेल्प करनी चाहिए। दूसरा, इन्होंने विद्यांजलि 2.0 पोर्टल को लॉन्च किया है जिसमें फैसिलिटेट किया जाएगा participation of donors and volunteers. आपको प, आ, आपके लिए सेकेंड क्वेश्चन है। देखिए, विद्यांजलि एक स्कीम जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही थी, इसको लेकर UPSC ने एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछा था कि विद्यांजलि स्कीम किस चीज़ के बारे में, क्या इसका बेसिकली एम क्या है। तो ये आपको भी नीचे कमेंट करना है कि विद्यान विद्या विद्यांजलि स्कीम जो है बेसिकली क्या है। इसके अलावा एजुकेशन के मामले में स्वयं करके एक स्कीम पर सवाल पूछा था UPSC प्रीलिम्स में, सवाल हो सकता है रिपीट मोड में भी जा सकता है, तो ये आपको नीचे कमेंट करना है। इसके अलावा एक प्राइवेट सा एक सर्वे है जिसमें बहुत ज़्यादा रिलेवेंट मैं नहीं कहूँगा इस तरह के सर्वेज को, क्योंकि UPSC जनरली कंसिडर नहीं करती कोई प्राइवेट एक सर्वे होता है, गवर्नमेंट का सर्वे हो या कोई इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का सर्वे हो, उनको आप रिकमेंडेशन कर सकते हैं। इसको आप पढ़ सकते हैं, बट कोशिश करिए गवर्नमेंट सर्वे या जैसे कोई इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, UNICEF, UNESCO, W H O, W B, इस तरह के सर्वेज को ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए। तो ये आप पढ़ सकते हैं। इसमें बोला गया कि अभी बहुत सारे बच्चे जो है वो आ, उनकी एजुकेशन नहीं है, रूरल और सेम चीज़ें जो बताई जाती है रूरल और अर्बन एरिया के अंदर एजुकेशन को लेकर अभी भी एक ह्यूज गैप आपको देखने को मिलेगा, वो सारी चीज़ें डिस्कस की गई है।
इसके बाद यहाँ पर अभी एक पोर्टल लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ लेबर अफेयर की तरफ से, उसी में बताया गया कि अब तक लगभग 21.02 लाख जो है वो अनऑर्गेनाइज वर्कर्स को रजिस्टर किया गया है। इस पोर्टल का नाम था ई श्रम पोर्टल, ये ध्यान रखना। और labour and employment minister Bhupendra Yadav ने ये बताया कि अभी तक जो है इसमें एक सेटिस्फैक्टरी या संतोषजनक रिजल्ट उनको मिल रहे हैं और उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही इसमें जो चीज़ें और ज़्यादा बूस्टअप मिलेगा। हालांकि कुछ TECHNICAL इश्यूज भी है, इसके अलावा इसको सोल्व करने के लिए नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स ने ये बोला कि इसमें और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत होगी, उसको कंप्लीट किया जाएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं। इसके बाद अफवा पेज नंबर 11 पर World Affairs की जब बात करते हैं तो पेज नंबर 11 में जो World Affairs उसमें से आधा पेज एज यूजुअल तालिबान के बारे में और अफ़गानिस्तान के बारे में कवर मिलता है। तो सेम चीज़ें आज भी है कि पंजशीर एक जगह है नॉर्थ बिल्कुल काबुल के, वहाँ पर कैसे अभी भी एक तरीके से रिबेल्स है या विरोध कर रहे लोग, ये एंटी तालिबान फोर्सेज आपको कुछ फोटोग्राफ आपको देखने को मिलेंगे। इनके अलावा अभी तालिबान के अंदर या काबुल के अंदर एक विरोध प्रदर्शन भी हुआ, किस चीज़ के अगेंस्ट, पाकिस्तान के अगेंस्ट। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो फोटोग्राफ है और इसमें बेसिकली पाकिस्तान पर सबसे ज़्यादा एलिगेशन लगता है कि आप इंटरफेरेंस करने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान के तो लीडर ये बोलते हैं, यहाँ के मिनिस्टर ये बोलते हैं कि अफ़गानिस्तान में तालिबान को हमने सपोर्ट किया है और इसी तरीके के एलिगेशन उन पर पहले भी लगते रहे और अभी भी लगते रहे हैं। तो इस चीज़ को लेकर प्रोटेस्ट किया जा रहा है कि पंजशीर के अंदर तुम जो है वो एक तरीके से तालिबान को सपोर्ट कर रहे हो, ये सारी चीज़ें। हालांकि उसके बाद तालिबान ने अरेस्ट किया जर्नलिस्ट को, वो सारी चीज़ें भी हुई। इन सब के बीच में अनाउंस भी किया कि हम सरकार बनाएंगे। ये कुछ छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है, कोई एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। यहाँ पर स्टोरी टाइप में न्यूज़ है, आप इनको एक बार देख सकते हैं। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन या इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे तो एक कंट्री बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही थी, एल सल्वाडोर करके। एल सल्वाडोर बेसिकली वो कंट्री जिन्होंने पहली बार अडॉप्ट किए लीगल करेंसी के रूप में बिटकॉइन को as a legal tender, right. तो ये पहली कंट्री है। एल सल्वाडोर फाइनली ऑफिशियली बन चुकी है first country in the world to adopt bitcoin as a legal tender, right, a real world experiment, ये इन्होंने ये बोला है। और अगर आप देखेंगे लीगल टेंडर का मतलब क्या होता है, किसी उस चीज़ को ऑफिशियली एक्सेप्ट किया जाएगा। अभी भारत में बिटकॉइन ना तो लीगल है ना इलीगल है। और हालांकि RBI ने ये बोला है कि एक सेंट्रल सेंट्रल करेंसी को लॉन्च किया जाएगा, सेंट्रल डिजिटल बैंक करेंसी को लॉन्च किया जाएगा इंडिया के अंदर भी आने वाले टाइम में भी। तो इस तरह की करेंसी जो होती है वर्चुअल करेंसी, बिटकॉइन, इनके बारे में सवाल पहले भी पूछे गए, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में सवाल हो सकते हैं। तो ये कंट्री ज़रूर ध्यान रखना। एल सल्वाडोर की ज्योग्राफिकल लोकेशन आप देखेंगे किस कॉन्टिनेंट के अंदर पड़ती है। Thank, ठीक है, तो आज के The Hindu analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।